Hello everyone, welcome to my YouTube channel cook with Manu. आज हम बनाने वाले हैं fresh corn से frozen corn. तो क्योंकि मानसून का सीज़न जो है ऑलमोस्ट जाने पर ही है, भुट्टे भी जो हैं हमें टाटा बाय बाय कहने वाले हैं एक साल के लिए। तो उससे पहले मैंने सोचा कि क्यों ना हर साल की तरह मैं इन्हें स्टोर करके रख लूँ। तो सोचा आज आपको भी इसकी रेसिपी बता दूँ कि मैं किस तरीके से sweetcorn फ्रोज़न वाले जो होते हैं घर पर ही बनाती हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ये fresh वाले sweetcorn के दाने लिए हैं। तो मार्केट से मैंने पाँच छः भुट्टे ले लिए थे, उनके दाने निकाल करके रख लिए थे इस तरीके से। इसके बाद कुछ तो मैंने यूज़ कर लिए थे बाकी की कुकिंग में, किसी और रेसिपी में। बाकी लगभग दो कप के बराबर यहाँ पे fresh corn जो है मैंने लिए हैं। और गैस पे मैंने मीडियम फ्लेम पे एक लीटर के बराबर पानी गर्म किया है और इसमें डाल दिया है एक छोटा चम्मच इतना नमक और एक छोटा चम्मच इतना शक्कर। आप शक्कर दो चम्मच भी डाल सकते हैं। ये sweetcorn का जो स्वीट वाला टेस्ट है उसको एडजस्ट करके रखिएगा। और अच्छी तरह हम इसे मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा जब ये गर्म हो जाए तब हम इसमें ये corn के जो दाने हमने निकाल करके रखे हुए हैं इन्हें डाल देंगे। और गैस का फ्लेम लो मीडियम रखते हुए हमें लगभग पाँच से छः मिनट तक इन्हें पकाना है। देखिए इस तरीके से ये येलो से थोड़े से ऑरेंज दिखाई देने लगे, इस स्टेज तक हमें इन्हें पकाना है। इसके बाद हमें गैस का फ्लेम बंद कर देना है। ज़्यादा कुछ मैं नहीं करती, बहुत ही ईजी वाली मेथड यूज़ करती हूँ मैं। गैस का फ्लेम बंद कर दिया और अब इस तरीके की छन्नी में हमें छान लेना है और छान करके जो है इसे साइड में रख देना है कि सारा पानी इसका निकल जाए और ये खुद ही ठंडे हो जाए। एकदम ठंडे पानी में डालने की भी ज़रूरत नहीं है। छन्नी में डले रहने दीजिए, पानी निकल जाने दीजिए और इनका टेम्परेचर नॉर्मल हो जाने दीजिए। अब कोई भी कंटेनर ले लीजिए या आप जो पॉली बैग होते हैं पोहे के और पास्ता के जो पैकेट्स होते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं आप। बस एयर टाइट होने चाहिए, उन्हें अच्छी तरीके से सील पैक करके रखना है। तो मैंने ये बॉक्स ले लिया है और इसमें सारे ये दाने जो है डाल दिया और ढक्कन लगा दिया। जैसे ही ये ठंडे हो जाए तुरंत ही हमें इसे फ्रीज़ में रखना है और इसके बाद जब भी हमें ज़रूरत लगेगी हम फ्रीज से इसे निकालेंगे। फ्रीज़र से ध्यान रखना है, एकदम फ्रोज़न करने हैं हमें और जितने हमें यूज़ करने हैं उतने दाने हमें निकालने हैं और तुरंत के तुरंत इसे वापस रख देना है। इस मेथड से आप इन्हें एक साल तक रख कर जो है स्टोर करके यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, कई रेसिपीज़ में काम आएगा।